जनवरी के दूसरे हफ्ते में चुनावों का ऐलान हो जाएगा, जिसके लिए चुनावी पार्टियां ताबड़तोड़ रैलियां कर रही हैं और जनता को लुभाने की कोशिश कर रही हैं। देश की मुख्य विपक्षी पार्टी भी पांचों राज्यों में अपनी पकड़ को मजबूत करने की कवायद में लगी हुई है। उसी के चलते अब आज Rahul Gandhi Uttarakhand पहुंचे, जहां Congress और बीजेपी आमने सामने हैं। और यहां Rahul Gandhi ने हेलीकॉप्टर क्रैश में जान गंवाने वाले सीडीएस जनरल बिपिन रावत और अन्य सैनिकों को याद किया। साथ ही राज्य की सत्ता में काबिज बीजेपी और केंद्र की Modi Sarkar पर जमकर निशाना साधा।
Uttarakhand में विधानसभा चुनाव के मद्देनजर Congress नेता और पार्टी के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi आज यानी गुरुवार को विजय सम्मान रैली को संबोधित करने के लिए देहरादून पहुंचे। इस दौरान उन्होंने देहरादून में बिताए अपने दिनों को याद किया और बीजेपी सरकार पर जमकर निशाना साधा। इसके अलावा 1971 की लड़ाई में भारत की जीत को याद करते हुए Congress के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi ने केंद्र सरकार पर आरोप लगाया है कि Modi Sarkar इंदिरा गांधी को क्रेडिट नहीं दे रही है। उन्होंने कहा कि Modi Sarkar सच से डरती है, इसीलिए विजय दिवस को लेकर आयोजित कार्यक्रम में उनका नाम नहीं लिया गया। इसके अलावा राहुल ने एक बार फिर Modi Sarkar पर मित्रों की सरकार होने का आरोप लगाया। राहुल ने कहा, देश को कमजोर किया जा रहा है, एक भाई को दूसरे भाई से लड़ाया जा रहा है, कमजोर लोगों को मारा जा रहा है, पूरी सरकार 2-3 पूंजीपतियों के लिए चलाई जा रही है। रैली को संबोधित करते हुए Rahul Gandhi ने आगे कहा, नोटबंदी के बाद गलत जीएसटी, उसके बाद कोरोना के समय भारत के सबसे बड़े लोगों का टैक्स माफ, ये क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है? नोटबंदी, जीएसटी पूंजीपतियों के लिए है। जब तक केंद्र से बीजेपी की सरकार नहीं हटेगी तब तक इस देश के युवाओं को रोजगार नहीं मिलेगा। इसके अलावा Rahul Gandhi ने लगभग हर मुद्दे पर बीजेपी को घेरा। अब चुनावों से पहले Rahul Gandhi का Uttarakhand दौरा Congress के लिए कितना फायदेमंद साबित होता है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। dblive ki report.